नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका एक और नई वीडियो में। बात करेंगे भर्तियों से जुड़ी ताज़ा अपडेट के साथ। तो ग्रुप सी डी के साठ हज़ार पदों का भर्ती मामला, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग तीन विकल्पों पर कर रहा मंथन। मुख्य मुद्दा बना हुआ भाई, सुप्रीम कोर्ट जाएंगे या नहीं जाएंगे। जिसको पाँच नंबर मिले हैं, जिसको मिल रहे हैं ना, वो भी ये सोच रहे हैं कि अब तो भर्ती हो जाए तो अच्छा है। ठीक है, क्यों? क्योंकि इतने थक चुके हैं एचएसएससी से बच्चे कि पाँच नंबर छोड़ के यही सोच रहे हैं कि भर्ती हो जाए ठीक है, रिजल्ट आ जाए बस। ग्रुप सी डी में पदों पर भर्ती के मामले में लाखों बेरोजगार युवा अगले फैसले का इंतजार कर रहे हैं। तो होगा क्या, ग्रुप डी के दस हज़ार पदों पर भर्ती और होने वाली है, अच्छी खुशखबरी रहेगी ये भी। तो हम अध्ययन कर रहे हैं, हिम्मत सिंह चेयरमैन साहब ने स्पष्ट कर दिया। दैनिक सवेरा ने पूछा कि इंतजार कर रही युवा जानना चाहते हैं कि आयोग का अगला कदम क्या होगा। तो आयोग के अध्यक्ष हिम्मत सिंह ने जवाब दिया कि हम फैसले को का अध्ययन कर रहे हैं, हमारे तीन विकल्प हैं, इस पर मंथन हो रहा, जल्द ही अंतिम फैसला ले लिया जाएगा। ज़्यादा संभावनाएं जो हैं हाई कोर्ट के फैसले के अनुसार, यानी पाँच नंबर को छोड़ के रिजल्ट निकालने की बन रही हैं। मुख्य कारण क्या रहेगा, विधानसभा चुनाव। क्यों विधानसभा चुनाव भाई सिर पे खड़े हैं बिल्कुल, ठीक है। हालांकि अभी तक आयोग द्वारा सरकार ने अंतिम फैसला नहीं लिया है किस तरीके से भर्ती प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जाएगा, मगर ज़्यादा संभावना हाई कोर्ट के फैसले को लागू कर रिजल्ट जारी करने की बनती जा रही है। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट क्यों नहीं जा रहे भाई, देख लो। सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के फैसले पर सटे लग जाती है तो आयोग बचे हुए पदों का रिजल्ट जारी कर सकता है। सुप्रीम कोर्ट में चले तो जाएंगे, लेकिन अपील दायर कर दी और सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के पर सटे लगा दिया नहीं फैसले पर, तो रिजल्ट घोषित हो सकता है। अगर यह सटे नहीं मिला तो हाई कोर्ट के फैसले के अनुसार रिजल्ट निकालना फिर फिर मजबूरी हो जाएगा वापिस। ठीक है, छुट्टियाँ चली हुई सुप्रीम कोर्ट की भी, high court high high court की छुट्टियाँ चली हुई हैं, इस कारण से जो है आपको पता है जो छुट्टियों के बाद ही याचिका पर सुनवाई होगी। तो ये तो है सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट का मामला। आगे बात करें, अगर हाई कोर्ट का फैसला लागू किया तो ग्रुप सी और डी के लगभग पैंतालीस हज़ार पदों पर भर्ती हो सकती है। कहने का मतलब अगर हाई कोर्ट के फैसले को मान के पाँच नंबर छोड़ के प्रोसेस शुरू करे जावा तो पैंतालीस हज़ार पदों पर रिजल्ट फटाफट निकाले जा सकते हैं। ठीक है, और कुछ भर्तियों की प्रोसेस जल्दी जल्दी करवाई जा सकती है। जैसे आपको बता देते हैं, बत्तीस हज़ार पदों का विज्ञापन जारी हुआ था, इसमें लगभग बारह हज़ार पदों का रिजल्ट जारी हो चुका है। TGT के पचहत्तर पचहत्तर का रिजल्ट चाहिए, आज शाम ने निकाल दो, वो भी निकाल इसके हैं हाई कोर्ट के फैसले को मान के। ग्रुप डी के ग्यारह हज़ार पदों का रिजल्ट जारी हो चुका है, इसमें लगभग तीन हज़ार पदों का रिजल्ट बकाया है। ठीक है, और तीन हज़ार चयनित उम्मीदवारों ने ग्रुप सी पहले ही ज्वाइन कर लिया है। तो और चार हज़ार की नई डिमांड आ चुकी है, सरकार की तरफ से आयोग को भेजा जा चुका है।
तो तीन और तीन छः और चार दस, ठीक है। चूंकि पहले ग्रुप डी की भर्ती के लिए सीईटी पहले ही हो चुका है, इसलिए ग्रुप डी के बकाया लगभग दस हज़ार पदों पर इसी भर्ती सीईटी के आधार पर हो सकती है, ठीक है। दस हज़ार ग्रुप डी के पद भरे जा सकते हैं भाई, पिचहत्तर पिचहत्तर TGT का रिजल्ट भी निकाला जा सकता है, यानी लगभग साढ़े सत्रह हज़ार तो यहाँ पर अभी भी पद भरे जा सकते हैं। चार हज़ार के लगभग कह सकते हो या तीन हज़ार के लगभग कह सकते हो ए एल एम वाले जो हैं उनका भी रिजल्ट निकाला जा सकता है। एक याचिका दायर तो करनी पड़ेगी उनका बचाने के लिए। बीस हज़ार का तो रिजल्ट जल्दी जल्दी निकाला जा सकता है। साढ़े छः हज़ार पुलिस की भर्ती का विज्ञापन पहले ही हो चुका है, उस प्रोसेस को शुरू किया जा सकता है, ठीक है। ग्रुप सी के लगभग दस हज़ार पदों का आग्रह सरकार की तरफ से आयोग को भेजा जा सकता है। जो ए एल एम वाले हैं उनका भी समा समाधान हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है अगर हाई कोर्ट के मामले को देखते हुए रिव्यू लगाया जाए तो। मगर इसके लिए हाई कोर्ट में रिव्यू पिटीशन दायर करनी होगी, तो ये मामला है, ठीक है। मुख्य रूप से जो मामला बन रहा है वो अभी हाई कोर्ट के फैसले पर ही रिजल्ट तैयार करने की कोशिश चल रही है। सुप्रीम कोर्ट में जाना बच्चों को बेरोजगारी में लटकाना हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि छुट्टियों के बाद ही हो सकता है इस पर फैसला हो, पहले फैसला होना मुश्किल है, ठीक है। बाकी एक दो दिन में और क्लियर हो जाएगा कि आखिर करते क्या है, ठीक है। तो ये जानकारी आपके लिए रहेगी। ग्रुप डी के दस हज़ार पदों पर और मामला जो है क्लियर हो सकता है। दस हज़ार की और लिस्ट लगती है तो और अच्छी बात रहेगी और बच्चों को भी रोज़गार मिल जाएगा। तो ये जानकारी आपके लिए रहेगी। सुप्रीम कोर्ट की बजाय मेरा मानना तो यही है कि हाई कोर्ट के फैसले को मानते हुए रिजल्ट जारी कर दिया जाए और ज़्यादा से ज़्यादा जितनी भर्ती हो सकती हैं बिना सीईटी अगर कुछ भर्तियां निकाली जा सकती हैं, जैसे एसआई की इंतज़ार कर रहे हैं बच्चे, ठीक है, या अगर ग्रुप सी की और अन्य भर्तियां अगर की जा सकती हैं तो बिना सीईटी के भी भर्तियों की प्रोसेस एडवर्टाइजमेंट करके शुरू की जाए। तीन महीने में हो अगर नई भर्ती निकालते हो आप तो कर भी सकते हो। तो ये जानकारी आपके लिए रहेगी भाई, हर अपडेट मिलती रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में। वीडियो आपने देखा इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।